स्तनधारियों की लार में कौन सा एंजाइम होता है? ऑप्शन ए में दिया है रेनिन, ऑप्शन बी में दिया है प्रोटीएज, ऑप्शन सी में दिया है टाइलिन और ऑप्शन डी में दिया है एमाइलेज। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। स्तनधारियों में लार में जो एंजाइम होता है वो किस प्रकार का एंजाइम होता है बताइए। देखिए राइट आंसर हो जाएगा कि एंजाइम जो होता है स्तनधारी यानी जीव में जो लार ग्रंथि में लार निकलता है वो निकलता है enzyme ptyalin. Right answer option C. अगला नंबर क्वेश्चन, कौन से विटामिन जल में घुलनशील है? Option B vitamin A C, option B vitamin B C, option C vitamin B D और option D vitamin A D. क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। कौन से विटामिन जल में घुलनशील है बताइए, क्या होगा राइट आंसर। देखिए विटामिन जल में घुलनशील कह रहा है कि कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है, तो जल में घुलनशील विटामिन जो है वो है आपका बी और सी, विटामिन बी और सी। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है आमाशयी रस में होता है। Option A rennin, option B hydrochloric अम्ल, ऑप्शन सी पेप्सिन और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। देखिए आमाशयी रस में जो होता है क्या होता है, तो आमाशय रस में होता है, समझ लीजिए बढ़िया से कि आमाशय जो रस होता है उसमें देखिए रेनिन भी निकलता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी निकलता है एच सी एल और पेप्सिन भी, यानी तीनों हो जाएगा। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है विटामिन के का कार्य करता है, विटामिन के का कार्य क्या है? ऑप्शन ए नपुंसकता दूर करता है, ऑप्शन बी रक्त को थक्का जमाता है, ऑप्शन बी पिलाग्रा का काम करता है और ऑप्शन डी श्वसन। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। देखिए विटामिन के जो होता है, समझिए बढ़िया से, विटामिन के जो होता है वो क्या करता है कि हमारे शरीर में थक्का जो करता है, बाहर निकलने के बाद रक्त जो है उसमें थक्का जमाता है। क्या करता है? थक्का जमाने का काम करता है। राइट आंसर ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, मनुष्य के रुधिर में, यानी रुधिर का मतलब हो गया यहाँ पे ब्लड में शर्करा की मात्रा, शर्करा मतलब चीनी, ग्लूकोज की मात्रा सर्वाधिक कब होती है? ऑप्शन ए भोजन के तुरंत बाद, ऑप्शन बी सोकर उठने के बाद और ऑप्शन सी अधिक श्रम करने के बाद और ऑप्शन डी सुबह। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। देखिए मनुष्य के ब्लड में अगर चीनी की मात्रा अधिक मात्रा में पाया जाए, चीनी या ग्लूकोज जिसको कह सकते हैं यहाँ पे, तो वो शर्करा अधिक मात्रा में कम जब शुगर टेस्ट करवाता है ना तो खाने के बाद जो है उसमें ज़्यादा आता है, जो खाना खाने के बाद करवाता है उसमें। तो राइट आंसर होगा भोजन के तुरंत बाद, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, कशेरुक जंतु के शरीर का सर्वाधिक कठोर भाग होता है? Option A keratin, option B हड्डी और ऑप्शन सी इन इनेमिल और ऑप्शन डी अमीनो अम्ल। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए।
कशेरुक जंतु के शरीर का सर्वाधिक कठोर भाग जो होता है वो क्या होता है? देखिए राइट आंसर होगा कि कशेरुक जंतु के सर्वाधिक कठोर भाग जो होता है वो कठोर भाग होता है इनेमिल। क्या होता है? इनेमिल होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है मनुष्य की साधारण श्वसन दर कितनी होती है? ऑप्शन ए पंद्रह से अठारह बार प्रति मीटर प्रति मिनट, ऑप्शन बी पैंतीस से पचास बार प्रति मिनट, ऑप्शन सी सोलह से अठारह बार प्रति मिनट और ऑप्शन डी पच्चीस से तीस बार प्रति मिनट। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। मनुष्य की साधारण श्वसन दर जो है वो कितना होना चाहिए? तो वो होना चाहिए साधारण श्वसन दर जो होना चाहिए वो होगा आपका सोलह से अठारह बार प्रति मिनट, ठीक है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, लैंगरहैंस के दीपिका जो इंसुलिन का स्त्रावण करते हैं स्थित होते हैं। लैंगरहैंस की दीपिका जो है वो इंसुलिन का स्त्रावण करता है, तो कहाँ होता है? ऑप्शन ए में दिया तिल्ली में, ऑप्शन बी मस्तिष्क में, ऑप्शन सी जनद में और ऑप्शन डी अग्नाशय में। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। देखिए लैंगरहैंस की दीपिका जो होता है वो पाया जाता है हमारे शरीर के अग्नाशय ग्रंथि में। कहाँ पाया जाता है? अग्नाशय ग्रंथि में, जो इंसुलिन हार्मोन का स्त्रावण करता है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है वृद्धि हार्मोन का स्त्रावण किससे होता है? Option A thyroxine, option B pituitary, option C secretin और ऑप्शन डी एड्रीनल। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। क्या होगा राइट आंसर बताइए। वृद्धि हार्मोन का स्त्रावण जो होता है हमारे शरीर के किस भाग से होता है? तो हमारे शरीर के जो वृद्धि हार्मोन होता है वो पिट्यूटरी ग्रंथि से स्रावित होता है, जिसको मास्टर मास्टर ग्रंथि भी पिट्यूटरी ग्रंथि को बोलते हैं। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, मधुमेह के रोगी के मूत्र में, मधुमेह मतलब क्या होगा? चिनिया रोग। तो चिनिया रोग के जो होते हैं रोगी, उसके मूत्र में क्या होता है? ऑप्शन ए में वसा, option B vitamin, option C शर्करा और ऑप्शन डी कार्बोहाइड्रेट। बताइए उसके मूत्र में अधिक मात्रा में क्या निकलता है शरीर से बाहर? तो उसके मूत्र में अधिक मात्रा में होता है चिनिया रोग वाले पेशेंट में वो शर्करा यानी ग्लूकोज की मात्रा जो है मूत्र में रहता है। देखते कभी कभी पेशाब करेगा ना चिनिया रोग, तो जो चिनिया रोग वाला व्यक्ति तो वो उसमें चींटी लग जाती है। राइट आंसर ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, ध्वनि तरंगें सर्वाधिक तीव्र गति से चलती है। ऑप्शन ए ठोसों में, ऑप्शन बी गैस में, ऑप्शन सी तरल में और ऑप्शन डी निर्वात में। तो बताइए जल्दी से राइट आंसर क्या होगा? ध्वनि तरंग जो है सबसे अधिक मात्रा में अधिक तेजी गति से किस में चलता है? गैस में चलता है कि तरल में चलता है कि ठोस में कि निर्वात में? बताइए। निर्वात का मतलब हो गया हवा में। तो राइट आंसर क्या होगा? ध्वनि तरंगें सर्वाधिक तीव्र गति से जो चलता है वो चलता है आपका ठोस में। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है
नाइट्रोजन स्थिर करने वाला सहजीवी प्रोकैरियोटिक जीव है। ऑप्शन ए में दिया है Spirogyra, option B Anabaena, option C Chlorella और ऑप्शन डी इलोथ्रिक्स। क्या है राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। कहता है नाइट्रोजन स्थिर करने वाला सहजीवी प्रोकैरियोटिक जीव जो है कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे, राइट आंसर क्या होगा कमेंट कीजिए, होगा आपका एनाबीना। जी हाँ, एनाबीना हो जाएगा, राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है कि चाय में लाल रस्ट रोग किसके कारण होता है? ऑप्शन ए में दिया है bacteria, option B lichen, option C में दिया है कवक और ऑप्शन डी में दिया है हरा शैवाल। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट कीजिए, दस सेकंड है आपके पास। बताइए चाय में जो लाल रस्ट रोग होता है वह किसको कारण होता है, कमेंट कीजिए। देखिए चाय में जो लाल रस्ट रोग होता है वह होता है आपका हरा शैवाल के कारण होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन कहता है विषाणुओं में अनुवांशिक पदार्थ होता है, ऑप्शन ए केवल डीएनए, ऑप्शन बी केवल आरएनए, ऑप्शन सी डीएनए तथा आरएनए दोनों और ऑप्शन डी डीएनए तथा आरएनए। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। विषाणुओं में आनुवांशिक पदार्थ जो होता है वह क्या होता है? देखिए विषाणुओं में जो आनुवांशिक पदार्थ होता है वह आपका डीएनए तथा आरएनए दोनों होता है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है यदि पृथ्वी पर सभी कवक और जीवाणु ना रहे, ऑप्शन ए में दिया है सभी जंतु मर जाएंगे, ऑप्शन बी मृत विघटनीय पदार्थ की मात्रा बढ़ेगी, ऑप्शन सी प्रकाश संश्लेषण क्रिया नहीं होगी और ऑप्शन डी ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। देखिए यदि पृथ्वी पर कवक भी मर जाए और जीवाणु भी मर जाए, यानी कवक और जीवाणु नहीं रहेगा तो क्या होगा? तो जब कवक और जीवाणु नहीं रहेंगे तो मृत शरीर को सड़ाएगा गलाएगा कौन? कार्बनिक पदार्थ में कौन बदलेगा? नहीं बदलेगा तो यानी मृत विघटनीय पदार्थ अधिक मात्रा में बढ़ जाएगा, है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन है पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए में दिया Robert Koch, option B Waksman, option C Alexander और ऑप्शन डी अल्बर्ट सेबिन। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए, दस सेकंड है आपके पास। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट कीजिए। देखिए राइट आंसर होगा कि पेनिसिलिन की जो खोज की थी वह अलेक्जेंडर ने की थी। किसने की थी? अलेक्जेंडर ने की थी। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन कहता है गेहूं के आटे में ईस्ट मिलाने से डबल रोटी रंध्री तथा कोमल हो जाती है, क्योंकि ऑप्शन ए ईस्ट कोमल है जो आटे को कोमल बनाती है, ऑप्शन बी उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड रोटी को स्पंजी बना देती है, ऑप्शन सी ईस्ट प्रोटीन का क्षय कर देती है और ऑप्शन डी ईस्ट एसिटिक अम्ल का निर्माण करता है। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए कि गेहूं के आटे में ईस्ट मिलाते हैं, यानी डबल रोटी, यानी पाव रोटी में ही बनाते हैं ना, तो ईस्ट मिला के बनाते हैं और कोमल हो जाता है। रंध्री, रंध्री में कहने का मतलब उसमें छोटे छोटे छिद्र होते हैं, तो इसका कारण यही है, इसलिए होता है क्योंकि उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड रोटी को स्पंज बना सके, गुलगुल्ला बना सके, इसलिए। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है खाने योग्य कवक है, option A Agaricus, option B Mucor, option C Penicillium और ऑप्शन डी राइजोपस। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। खाने योग्य कवक यानी कौन सा कवक है जिसको खाया जाता है, सीधा बात बोलिए, क्या होगा राइट आंसर? कमेंट करके बताइए। देखिए राइट आंसर जो हो जाता है कि खाने योग्य जो कवक होता है वो वह एगेरिकस, एगेरिकस खाने योग्य कवक होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है सर्वप्रथम जीवाणु की खोज की थी, ऑप्शन ए में दिया है Antonie van Leeuwenhoek, option B Robert Koch ने, ऑप्शन सी मेयर ने और ऑप्शन डी पाश्चर ने। राइट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करके बताइए। कहता है सर्वप्रथम जीवाणु की खोज किसने की थी? देखो पीडीएफ जो है ना सेट समान ज्ञान का और समान विज्ञान का एक एक पीडीएफ चला गया ग्रुप में, ठीक है। सर्वप्रथम जिनके पास नहीं गया ग्रुप में तो मैसेज कीजिएगा। राइट आंसर होगा एंटोनी वॉन लीवेनहॉक। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है जीवाणु पादप माने जाते हैं क्योंकि ऑप्शन ए में दिया वो गति नहीं करते हैं, ऑप्शन बी उनमें दृढ़ कोशिका भित्ति होती है, ऑप्शन सी उसमें क्लोरोफिल पाए जाते हैं और ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। जीवाणु पादप क्यों माने जाते हैं? इसलिए माने जाते हैं जीवाणु पादप, बताइए जल्दी से कमेंट करके। पीडीएफ गया है बाबू, जिनको पास मैसेज नहीं ग्रुप से जा पाया है पीडीएफ का, वो मैसेज कर देना, रिटर्निंग चला जाएगा फिर से। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उसमें डेढ़ कोर्स का भित्ति होती है। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है निम्न में कौन जीवाणु जनित रोग है? ऑप्शन ए में दिया है influenza, option B trachoma, option C क्षय रोग और ऑप्शन डी चेचक। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए। क्या होगा जल्दी कमेंट कीजिए। देखिए राइट आंसर होगा कि कहता है निम्न में कौन जीवाणु जनित रोग है? तो जीवाणु जनित रोग कौन है बताइए। देखिए जीवाणु जनित रोग है वो है आपका जीवाणु से होने वाला, यानी तो क्षय रोग होगा। राइट आंसर आपका सी। अगला क्वेश्चन कहता है बर्फ के साथ नमक को मिलाने पर गलनांक जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, यानी बर्फ नमक में रहता है तो कम गलता है, गलता कि नहीं गलता है? ऑप्शन ए में दिया कम हो जाता है, ऑप्शन बी अधिक हो जाता है, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहता है और ऑप्शन डी पहले कम फिर बढ़ता है। बताइए कि जब बर्फ में नमक मिलाते हैं तो मिलाने पर इसका गलनांक जो है डिग्री सेल्सियस से क्या होता है बताइए? जीरो डिग्री सेल्सियस से
क्या होगा राइट आंसर? जल्दी कमेंट कीजिए। राइट आंसर होगा जीरो डिग्री सेल्सियस से कम हो जाता है। हाँ, जब बर्फ़ में नमक मिलाते हैं ना तो बर्फ़ कम गलता है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है गोबर गैस में मुख्य रूप से पाई जाती है। Option A chlorine, option B hydrogen, option C ethylene और ऑप्शन डी मीथेन। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से बताइए राइट आंसर। गै, गोबर गैस जो होता है ना उसमें क्या पाया जाता है? देखिए बताइए जल्दी से कम। आप लोग गोबर गैस जलाए होंगे बचपन में, वो बैटरी वाला से बॉल उले एलईडी का। तो राइट आंसर होगा कि गोबर गैस मुख्य रूप से पाई जाती है, गोबर गैस में मीथेन पाया जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है किसी द्रव को बाष्प में परिवर्तित कर दूसरे स्थान पर भेजने व फिर से उसे ठंडा कर द्रव में परिवर्तित कर लेने की प्रक्रिया कहलाती है। ऑप्शन ए बाष्पन, ऑप्शन बी आसवन, ऑप्शन सी संघनन और ऑप्शन डी ऊर्ध्वपातन। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट कीजिए, बताइए कि जब किसी द्रव को बाष्प में परिवर्तित करके उसे दूसरे स्थान पर भेज के ठंडा करके फिर द्रव में परिवर्तित कर देते हैं तो उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं आसवन विधि कहा जाता है। जी हाँ, तो राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है बेंजीन टॉलवीन को पृथक करते हैं। ऑप्शन ए आसवन द्वारा, ऑप्शन बी प्रभाजी आसवन द्वारा, ऑप्शन सी वर्ण लेखन द्वारा और ऑप्शन सी भाप आसवन द्वारा। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए कि बेंजीन टॉलवीन को पृथक करते हैं तो किसके द्वारा पृथक करते हैं? क्या होगा राइट आंसर? देखिए राइट आंसर होगा कि बेंजीन टॉलवीन को पृथक करते हैं प्रभाजी आसवन द्वारा। राइट आंसर यहाँ पे होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है पावर अल्कोहल है। ऑप्शन ए पीने के योग्य एथिल अल्कोहल, ऑप्शन बी परिशुद्ध एथिल अल्कोहल, ऑप्शन सी ईंधन के रूप में प्रयुक्त एथिल अल्कोहल और ऑप्शन डी परिशुद्ध मेथिल अल्कोहल। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से बात कमेंट करके बताइए। कहता है कि पावर एल्कोहल, तो पावर एल्कोहल जो होता है क्या होता है बताइए। देखिए समझिए, पावर एल्कोहल जो होता है वह आपका ईंधन के रूप में प्रयुक्त होने वाला एथिल अल्कोहल होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला नंबर क्वेश्चन है कि वाइन यानी शराब में उपस्थित रहता है। Option A ethyl alcohol, option B methyl alcohol, option C acetic अम्ल और ऑप्शन डी क्लोरोफॉर्म। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। देखिए वाइन शराब में जो उपस्थित रहता है यानी जो शराब होता है ना उसमें क्या होता है, तो शराब में होता है अधिक मात्रा में होता है आपका आ, क्या होता है, कौन सा अल्कोहल होता है, तो राइट आंसर होगा आपका एथिल अल्कोहल। कौन होता है? एथिल अल्कोहल होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है सोना का रासायनिक प्रतीक यानी यानी कहता है सोना का जो चिन्ह है वो क्या होगा।
A U, option B M G, option C A G और ऑप्शन डी पी टी। क्या होगा राइट आंसर? पी टी मतलब प्लेटिनम। क्या होगा राइट आंसर? देखिए सोना का जो रासायनिक प्रतीक चिन्ह है, यानी सोना का जो सिंबल पूछ रहा है कि क्या होगा, तो सोना का रासायनिक प्रतीक चिन्ह होता है आपका ए यू, ठीक है, ए जी माने चांदी। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला नंबर क्वेश्चन करता है, ऋणात्मक उत्प्रेरक वह है जो ऑप्शन ए में दिया है अभिक्रिया के वेग को कम करते हैं, ऑप्शन बी अभिक्रिया के वेग को बढ़ाते हैं, ऑप्शन सी अभिक्रिया के वेग को अपरिवर्तित रखते हैं और ऑप्शन डी प्रेरित उत्प्रेरक की भांति व्यवहार करते हैं। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए कि ऋणात्मक उत्प्रेरक जो है वह है जो क्या करता है, बताइए क्या होगा राइट आंसर। देखिए ऋणात्मक उत्प्रेरक वह है, वो उसका काम होता है कि ऋणात्मक का कि अभिक्रिया के वेग को कम करते हैं। क्या होगा? अभिक्रिया के वेग को कम करते हैं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला नंबर क्वेश्चन है, धुआं है, ऑप्शन ए ठोस का द्रव्य में विलयन, ऑप्शन बी गैस का द्रव्य में विलयन, ऑप्शन सी गैस का ठोस में विलयन और ऑप्शन डी गैस का द्रव्य में विलयन। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट कीजिए। धुआं है तो क्या है? धुआं। तो धुआं जो है क्या होता है बताइए। देखिए राइट आंसर होगा कि धुआं जो होता है, बताइए जल्दी से कमेंट करके, एक पिछले बार भी क्वेश्चन में बताए थे कि धुआं जो होता है गैस का ठोस में विलयन है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि मिश्र धातुएं हैं, ऑप्शन ए ठोस का ठोस में विलयन, ऑप्शन बी गैस का द्रव्य में विलयन, ऑप्शन सी ठोस का गैस में विलयन और ऑप्शन डी गैस का गैस में विलयन। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। मिश्र धातु, तो मिश्र धातु क्या है बताइए। देखिए राइट आंसर हो जाता है यहाँ पे कि मिश्र धातु जो होता है वो वह ठोस का, जी हाँ, ठोस का ठोस में विलयन होता है। मिश्र धातु में क्या ठोस ठोस मिलते हैं। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में किन से खसरा रोग फैलता है? ऑप्शन ए जीवाणु से, ऑप्शन बी बैक्टीरिया से, ऑप्शन सी वायरस से और ऑप्शन डी प्रोटोजोआ से। तो बताइए खसरा रोग जो होता है वो किससे फैलता है? जीवाणु से फैलता है कि बैक्टीरिया से फैलता है कि वायरस से कि प्रोटोजोआ से? ट्रिक एक बार बताए थे ना, बीमारी होने वाला जीवाणु से रोग, वायरस होने वाला रोग। तो राइट आंसर होगा आपका क्या हो जाएगा? वायरस से। खसरा रोग जो फैलता है वायरस से फैलता है। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला नंबर क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर में हड्डियां होती है। ऑप्शन ए पचास, ऑप्शन बी दो सौ छः, ऑप्शन सी पचहत्तर और ऑप्शन डी एक सौ छः। तो बताइए कि मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डी होती है? क्या होगा राइट आंसर? कमेंट करके बताइए।
देखिए मनुष्य के शरीर में जो हड्डियों की संख्या होती है, बचपन से पढ़ते आए होंगे कि मनुष्य के शरीर में जो है मात्र 206 हड्डी है। पढ़ेंगे नहीं पढ़े? मात्र 206 हड्डी। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन, माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन, ऑप्शन ए यांत्रिक से ध्वनि ऊर्जा में, ऑप्शन बी ध्वनि से यांत्रिक ऊर्जा में, ऑप्शन सी विद्युत से यांत्रिक तत्पश्चात ध्वनि ऊर्जा में, और ऑप्शन डी ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में। क्या होगा राइट आंसर बताइए, कमेंट करके बताइए, जल्दी से कमेंट कीजिए लाइव चैट में जाकर। कहता है माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन, तो माइक्रोफोन में जो ऊर्जा का परिवर्तन होता है वो किससे किस में होता है बताइए। देखिए यहाँ पे जो राइट आंसर होगा कि माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन होता है ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में, ठीक है, राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, पारा कांच को नहीं भिंगोता है, कारण, पारा कांच को क्यों नहीं भिंगोता है? आपका ऑप्शन में क्या दिया है? इसका पृष्ठ तनाव के कारण, ऑप्शन बी इसका आसंजन के कारण, ऑप्शन सी इसका ससंजन के कारण, और ऑप्शन डी इसकी श्यानता के कारण। क्या होगा राइट आंसर कमेंट करके बताइए, 10 सेकंड है आपके पास। देखिए राइट आंसर होगा कि पारा कांच को नहीं भिंगोता है, तो नहीं भिंगेने का कारण होता है कि पारा का ससंजन, जी हाँ, इसका ससंजन होने के कारण नहीं भिगोता। Right answer option number C. अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि स्प्रिंग को अपनी समान लंबाई पर वापस लौटने के लिए लगने वाले बल को क्या कहते हैं? यानी जब स्प्रिंग को खींच देते हैं और वो अपने समान लंबाई पर फिर जितना था उतना पर हो जाता है, तो वो होने वाले जो बल होता है उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में दिया है प्रत्यानयन बल, ऑप्शन बी स्प्रिंग बल, ऑप्शन सी गुरुत्व बल, और ऑप्शन डी विभव बल। क्या होगा राइट आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए कि स्प्रिंग को अपनी सामान्य लंबाई पर वापस लौटने के लिए जो बल लगाया जाता है उस बल को कहते हैं प्रत्यानयन बल, प्रत्यानयन बल कहते हैं। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला नंबर क्वेश्चन, एक मकान की छत से भूमि की ओर एक पत्थर गिराया जाता है, उस पत्थर पर गतिज ऊर्जा अधिकतम होगा। यानी एक मकान है, उस छत है, उस छत पर से एक ढेला को नीचे गिराया जाता है, ठीक है, पत्थर को, तो गतिज ऊर्जा पत्थर का क्या होगा? ऑप्शन ए में दिया है उसे गिरने के तुरंत बाद, ऑप्शन बी भूमि पर पहुंचने के ठीक पहले, ऑप्शन सी उसकी आधी दूरी तक पहुंचने के बाद, और ऑप्शन डी भूमि पर पहुंचने के बाद। क्या होगा राइट आंसर कमेंट कीजिए। यानी जब भूमि छत पर से भूमि पर गिराते हैं पत्थर तो उसकी जो अधिकतम ऊर्जा होगी, गतिज ऊर्जा, वो कब होगा? वो तब होगा जब भूमि पर गिरने से कुछ मिनट पहले, यानी भूमि पर पहुंचने के ठीक पहले होगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
अगला नंबर क्वेश्चन, जब ब्रुश को पानी में डुबोते हैं तो उसके बाल आपस में चिपक जाते हैं। यानी देखिए दाढ़ी बनाने वाले भी होते हैं बरस, उसको पानी में भिगो देते हैं सब चिपक जाता है। तो कारण क्या? ऑप्शन ए श्यानता के कारण, ऑप्शन बी पृष्ठ तनाव के कारण, ऑप्शन सी ससंजक के कारण और ऑप्शन डी प्रत्यास्था के कारण। क्या होगा राइट आंसर? कमेंट करके बताइए। देखिए राइट आंसर यहाँ पे होगा कि जब हम ब्रुश को पानी में डुबा देते हैं तो उसके ब्रुश का जो बल होता है, बाल होता है, वो आपस में चिपक जाते हैं, तो चिपकता है आपका पृष्ठ तनाव के कारण चिपक जाता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला नंबर क्वेश्चन, किसी परमाणु के कहता है परमाणु द्रव्यमान व द्रव्यमान संख्या के अंतर को कहते हैं। ऑप्शन ए द्रव्यमान क्षति, ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ऑप्शन सी परमाणु क्रमांक और ऑप्शन डी समस्थानिक। क्या होगा राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। किसी परमाणु के परमाणु द्रव्यमान व द्रव्यमान संख्या के अंतर को क्या कहते हैं? देखिए राइट आंसर होगा कि परमाणु के परमाणु द्रव्यमान और द्रव्यमान संख्या के जो अंतर होता है वो होता है द्रव्यमान क्षति। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।